बाबा बौखनाग की देवडोली पहुंची हर की पौड़ी, किया गंगा स्नान, haridwar में हुआ भव्य स्वागत। पिछले साल उत्तराखंड के उत्तरकाशी स्थित सिलक्यारा टनल में फंसे 41 मजदूरों को 17 दिन बाद सकुशल बाहर निकाला गया था। इसके बाद ग्राम देवता बाबा बौखनाग के नाम की पूरे देश में काफी चर्चा हुई थी। रेस्क्यू में लगे विदेशी एक्सपर्ट से लेकर सभी टेक्निकल टीम के कर्मचारियों ने टनल के बाहर मौजूद बाबा बौखनाग से आशीर्वाद लेकर रेस्क्यू कार्य किया था। तो वहीं अब टनल के बाहर टनल का निर्माण कर रही कंपनी द्वारा बाबा बौखनाग के मंदिर का निर्माण कार्य भी शुरू कर दिया गया है। इसी बीच बाबा बौखनाग की देवडोली शुक्रवार को haridwar के हर की पैड़ी पहुंची, जहां पर तीर्थ पुरोहितों ने पुष्प वर्षा कर डोली का भव्य स्वागत किया। बाबा बौखनाग की डोली यात्रा उत्तरकाशी के रवाई क्षेत्र से निकाली जा रही है। आपको बता दें कि बाबा बौखनाग की डोली अयोध्या भ्रमण के लिए निकली है। शुक्रवार को बाबा की डोली हर की पैड़ी पर पहुंची। डोली के साथ मुख्य पुजारी संजय डिमरी, बाबा बौखनाग के वजीर यशवंत रावत, समिति के अध्यक्ष जयेंद्र रावत, सचिव गोपाल बिष्ट, मुकेश डिमरी आदि मौजूद रहे। हर की पौड़ी के ब्रह्मकुंड पहुंचने पर डोली ने गंगा स्नान किया। इसके उपरांत श्री गंगा सभा के व्यवस्था सचिव वीरेंद्र कौशिक, समाज कल्याण सचिव अवधेश कौशिक, गंगा सेवक दल सचिव उज्जवल पंडित, सदस्य अनमोल मल आदि ने डोली का स्वागत और पूजन किया। डोली के दर्शन के लिए बड़ी संख्या में स्थानीय लोग और श्रद्धालु मौजूद रहे। वहीं बाबा की देव डोली के साथ चल रहे उत्तराखंड के पारंपरिक एवं सांस्कृतिक वाद्य यंत्र ढोल दमाऊ की धुन पर लोग पारंपरिक नृत्य करते हुए भी दिखाई दिए।
अपने साथ यहाँ पे।